Hello everyone, myself Sunil Kumar PuMa. आप देख रहे हैं Gyanoday for you latest job information youtube channel. इसमें आपको सभी डिपार्टमेंट की प्राइवेट व गवर्नमेंट Vacancy की जानकारी मिलेगी। और फ्रेंड, हमारे चैनल Gyanoday 4U में आपको किसी भी डिपार्टमेंट की किसी भी प्रकार के फेक इंफॉर्मेशन यानी कि अफवाह भरी सूचनाएं नहीं दी जाएगी। जो भी इंफॉर्मेशन दी जाएगी आपको बिल्कुल कंप्लीट इंफॉर्मेशन होगी, राइट इंफॉर्मेशन होगी और उस डिपार्टमेंट के ऑफिशियली वेबसाइट के इंफॉर्मेशन से पूरी तरह से रिलेटेड होगी। जिस डिपार्टमेंट की latest vacancy, result, admit card, answer key या किसी भी प्रकार के लेटेस्ट इंफॉर्मेशन रिलीज की गई होगी। तो चलिए फ्रेंड, यदि चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं और आप चाहते हैं आपको इसी प्रकार लेटेस्ट Vacancy के नोटिफिकेशन की कंप्लीट इंफॉर्मेशन सही समय पर मिलता रहे तो चैनल को subscribe कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिले और आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल सके। तो चलिए फ्रेंड, इसी के साथ हम आज एक फिर लेटेस्ट Vacancy के कंप्लीट इंफॉर्मेशन लेकर आपके सामने प्रेजेंट हुए हैं। तो चलिए बात करते हैं आज हम राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा रिलीज़ की गई medical education लाइन के शानदार Vacancy के बारे में, यानी कि ये हर डिपार्टमेंट के डॉक्टरों के लिए Vacancy है। तो चलिए आगे देखते हैं। और फ्रेंड, ये, ये जो Vacancy है ये ऑल ओवर इंडिया के लिए, आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बस ये इसमें एक बात ध्यान रखना होगा कि इसमें जो स्पेशल छत्तीसगढ़ के स्टूडेंट होंगे उनके लिए रिजर्वेशन की जो भी योजना होगी उनको रिजर्वेशन दिया जाएगा। लेकिन आप जो अदर स्टेट से बिलोंग करते होंगे या जनरल कैंडिडेट से होंगे तो आपके लिए रिजर्वेशन की अलग योजना होगी। तो चलिए फ्रेंड, अब आगे देखेंगे कि कितनी पोस्ट है और इसके टोटल Vacancy क्या है और किस किस के लिए एलिजिबल है और इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, ये सारी कंप्लीट इंफॉर्मेशन देखते हैं। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग यानी छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा एमडी जो doctor of medicine, MS, master of surgery, DND, diploma in national board या medical education diploma वाले छात्रों के लिए सीनियर रेजिडेंट डॉक्टर की शानदार Vacancy निकाली गई है। और फ्रेंड, एक बार फिर से आपको बताते हैं कि ये ऑल ओवर इंडिया के लिए आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं आप इसमें और जिस डिपार्टमेंट के आप डॉक्टर हैं आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं और आगे। तो चलिए अब देखते हैं CGPSC Senior Resident Doctor recruitment 2021 के बारे में। देखिए, Chhattisgarh Public Service Commission CGPSC has released a notification for the recruitment of Three eighty six post senior resident doctors in the state, यानी छत्तीसगढ़ राज्य ने टोटल कितनी पोस्ट के लिए Vacancy रिलीज की है, तीन सौ छियासी पोस्ट के लिए। तो friend, eligible and interested candidate can apply online through the official website P S P S C dot C G dot G O V dot in. यानी कि जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं और फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो वो इसके ऑफिशियल वेबसाइट जो येलो कलर में हाईलाइट है P S G dot C G dot G O V पे जाके फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और friend, these vacancy are under the medical education department of government of Chhattisgarh from the category recognised by government of India. यानी कि ये <coughs> छत्तीसगढ़ के education department, medical education department के अंतर्गत ये Vacancy है। और देखते हैं फ्रेंड, ये तो इंग्लिश में था और इसी की सेम इंफॉर्मेशन हिंदी में भी है, आप देख सकते हैं। ये दिया है फ्रेंड, ये हिंदी में है। ये छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग ने चिकित्सा क्षेत्र, चिकित्सा शिक्षा यानी medical education विभाग के अंतर्गत सीनियर रेजिडेंट डॉक्टरों की तीन सौ छियासी रिक्त पदों पर भर्तियां निकाली है। इस भर्ती के लिए आवेदन की सभी प्रक्रिया ऑनलाइन आयोजित की जाएगी। जो भी योग्य और इच्छुक उम्मीदवार है इस भर्ती के लिए आवेदन करना चाहता है वो छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग की आधिकारिक website P S C dot C G dot G O V dot in पर जाके फॉर्म अप्लाई कर सकता है। तो फ्रेंड, इसमें टोटल तीन सौ छियासी पोस्ट है और ये जो इसका फॉर्म अप्लाई हो रहा है वो ऑनलाइन होगा। और देखिए फ्रेंड, इसमें एक स्पेशल नोट है, इसको बिल्कुल केयरफुली ध्यान देना कि छत्तीसगढ़ के स्थानीय निवासी छात्र जो छत्तीसगढ़ के लोकल स्टूडेंट हैं, जैसे कि S C, S T, O B C जो नॉन क्रीमी लेयर हैं और विकलांग छात्र यानी फिजिकल हैंडीकेप्ड हैं जो, उनके लिए रिजर्वेशन दिया जाएगा, यानी कि वो आरक्षण के पात्र होंगे। और इन सभी S C, S T, O B C, non creamy layer और विकलांग छात्रों को छोड़कर जितने भी अदर कैंडिडेट होंगे, चाहे वो O B C creamy layer हों, जनरल हों या एनी अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, तो वो अनारक्षित श्रेणी में आएंगे, यानी कि उनको अनरिजर्व कैंडिडेट माना जाएगा, उन्हें किसी भी प्रकार की रिजर्वेशन नहीं दी जाएगी। इसे आप बहुत ही ध्यान से ध्यान रखना फॉर्म अप्लाई करने से पहले। तो चलिए फ्रेंड, हम टोटल Vacancy के बारे में डिटेल में जानकारी देते हैं। देखिए, इसमें डिपार्टमेंट वाइज Vacancy दी गई है। टोटल तीन सौ छियासी पोस्ट को किस प्रकार डिवाइड किया गया है, इसमें देखिए मेडिसिन बैकलॉग के लिए बावन पोस्ट है। और देखिए पेडियाट्रिक बैकलॉग जो बाल चिकित्सा होते हैं उनके लिए टोटल अट्ठाईस पोस्ट है। और टीबी एवं चेस्ट डॉक्टरों के लिए टोटल तेरह पोस्ट है। स्किन एवं वेटनरी डिसीज यानी जो स्किन डिसीज़ के लिए डॉक्टर है, उनके लिए तेरह पोस्ट है। और वहीं पे देखिए साइकोचियाट्री, साइकोचियाट्री जिसे आप कहते हैं मानसिक रोग विशेषज्ञ, इनके लिए कितना पोस्ट है, बारह पोस्ट है। और देखिए फ्रेंड सर्जरी बैकलॉग, जो सर्जन होते हैं, सर्जन की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं जो भी कैंडिडेट, उनके लिए फॉर्म कितने पोस्ट के लिए अप्लाई किया जा सकता है, इसमें है बावन पोस्ट। तो सर्जरी वाले जो सर्जन है कैंडिडेट हैं उनके लिए बावन पोस्ट है। और वहीं पे देखिए आर्थोपेडिक बैकलॉग, जो बोन से संबंधित होते हैं यानी हड्डी रोग विशेषज्ञ होते हैं या हड्डी रोग के डॉक्टर हैं, उनके लिए टोटल छब्बीस पोस्ट है। और देखिए friend E N T, E N T backlog के लिए कितनी पोस्ट है, पंद्रह पोस्ट है। और वहीं पे देखिए आप ऑप्थैल्मोलॉजी बैकलॉग, ऑप्थैल्मोलॉजी बैकलॉग ये होते हैं नेत्र विज्ञान के होते हैं या नेत्र चिकित्सक होते हैं, यानी कि जो आई इससे संबंधित डॉक्टर होते हैं उनके लिए कितनी पोस्ट है, उनके लिए है सत्रह पोस्ट। और देखिए ऑब्स्टेट्रिक या गायनेकोलॉजिस्ट, इनके लिए है बत्तीस पोस्ट। ये क्या होता है, ऑब्स्टेट्रिक एंड गायनेकोलॉजिस्ट, ये होते हैं जो डिलीवरी से संबंधित डॉक्टर होते हैं। और देखिए फ्रेंड इलेवेंथ नंबर देखिए एनेस्थ एनेस्थीसिया बैकलॉग, एनेस्थीसिया बैकलॉग ये कौन होते हैं, ये होते हैं, ये वो डॉक्टर होते हैं जो कि ड्रग्स वगैरह जो भी ले लेता है आदमी और बेहोश हो जाते हैं, उनके ट्रीटमेंट के लिए होते हैं। तो इस डिपार्टमेंट से जो भी कैंडिडेट संबंधित है उनके लिए टोटल पोस्ट कितना है, सैंतालीस पोस्ट है, यानी फोर्टी सेवन पोस्ट है। और देखिए twelfth number radio diagnosis backlog, radio diagnosis backlog के लिए कितनी पोस्ट है, तीस पोस्ट है। और वहीं पे देखिए कार्डियोलॉजिस्ट जो हार्ट, हार्ट से रिलेटेड डॉक्टर होते हैं उनके लिए टोटल एक पोस्ट है। और न्यूरो सर्जरी, न्यूरो सर्जरी क्या होता है, जो सेंसर वाले होते हैं यानी सेंसिटिविटी के लिए होते हैं, तंत्रिका तंत्र से संबंधित जो है इलाज करते हैं, ट्रीटमेंट करते हैं, यानी जो न्यूरो सर्जन होते हैं उनके लिए एक पोस्ट है। और वहीं पे देखिए fifteenth number thoracic surgery, thoracic surgery ये कौन होते हैं फ्रेंड, ये होते हैं चेस्ट से संबंधित जो <coughs> ट्रीटमेंट करते हैं उनके लिए होता है। इनके लिए कितनी पोस्ट है, ये चार पोस्ट है। और देखिए sixteen number radiotherapy, radiotherapy क्या होता है, ये इसमें वो डॉक्टर संबंधित होते हैं जो कि एक्सरे के जानकारी होती है और एक्सरे के से संबंधित डॉक्टर होते हैं उनके लिए होता है। तो रेडियोथेरेपी कैंडिडेट के लिए कितनी पोस्ट है? छः पोस्ट है। और देखिए सेवनटीन नंबर इमरजेंसी मेडिसिन यानी आपातकालीन जो डॉक्टर होते हैं उनके लिए टोटल पोस्ट है सत्रह पोस्ट है। और डेंटिस्टरी डेंटिस्टरी यानी जो दांतों के रोग विशेषज्ञ होते हैं, डांटों दांतों के डॉक्टर होते हैं या जो भी डेंटिस्ट के कैंडिडेट हैं उनके लिए टोटल पोस्ट है ट्वेल्व पोस्ट। और देखिए नाइन्थ नंबर नाइनटीन नंबर है फिजिकल रिहैब रिहैबिलिटेशन के लिए दो पोस्ट है, यानी कि इसको जो शारीरिक पुनर्वास का पुनर्वास होता है हिंदी में बोलते हैं, उनके लिए दो पोस्ट है। और देखिए twenty number blood bank pathology के लिए कितने पोस्ट हैं? ब्लड बैंक पैथोलॉजी के लिए टोटल दो पोस्ट है। तो इस प्रकार फ्रेंड ये डिपार्टमेंट वाइज पोस्ट का डिवीज़न किया गया है, आप देख लीजिए। स्लोली एक बार फिर से स्लाइड कर देते हैं, ये है फ्रेंड। और देखते हैं फ्रेंड आगे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। तो फ्रेंड अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है जिसे आप फॉर्म अप्लाई करने से पहले जानना आपके लिए बहुत ही कंपलसरी है। तो चलिए देखते हैं इसमें सबसे पहले जानते हैं इंपॉर्टेंट डेट। देखिए इसमें इंपॉर्टेंट है application will start sixteenth December two thousand twenty one, यानी कि जो इसका एप्लीकेशन है फॉर्म अप्लाई होना शुरू होगा कब से? 16 दिसंबर 2021 से होगा। और एप्लीकेशन will closed, और कब से एप्लीकेशन होना बंद हो जाएगा, इसके लिए लास्ट डेट क्या है? 14 जनवरी 2022 है, यानी 2021 16 दिसंबर 2021 को फॉर्म स्टार्ट होगा और आपके पास 14 जनवरी 2022 तक के लिए समय है। तो फ्रेंड इसके लिए देखिए एप्लीकेशन फ़ीस क्या है, फॉर्म अप्लाई करेंगे तो फीस तो देना ही होगा। तो देखिए इसमें अनरिजर्व कैंडिडेट और जो जनरल कैंडिडेट हैं या ओबीसी कैंडिडेट हैं उनके लिए 400 पोस्ट है, वो सॉरी चार सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट करना होगा। और वहीं पे देखिए रिजर्व कैंडिडेट जो सनरा जिसे रिजर्व दिया जाता है, जिसमें S C S T ex serviceman आते हैं, इनके लिए तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट करना होगा। और देखिए फ्रेंड इसमें एज लिमिट क्या है, इसमें all candidate minimum age 25 year होना चाहिए और मैक्सिमम एज कितना होना चाहिए 35 ईयर, यानी कि 25 साल से लेकर 35 साल के जो भी कैंडिडेट हैं और medical education के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो वो इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आप देखते हैं फ्रेंड इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। देखिए एलिजिबल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए आपको फॉर्म अप्लाई करने के लिए। तो देखिए इसमें candidate must have a degree diploma in medical education following this, यानी कि आपके पास जो भी मेडिकल की डिग्री या डिप्लोमा है जो दिया है नीचे फॉलोइंग, इसमें से कोई एक है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि आपके पास डॉक्टर ऑफ मेडिसिन एमडी के डिग्री हो, मास्टर ऑफ सर्जरी यानी कि आप सर्जन से संबंधित एमएस की डिग्री हो, या diploma in national board diploma in national board, या आपके पास डिप्लोमा इन नेशनल बोर्ड यानी डीएनबी के डिप्लोमा हो या डिप्लोमा इन रिलेवेंट फील्ड, आप इससे संबंधित कोई भी डिप्लोमा है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड ये था कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट जिसे आपको जानकारी लेना फॉर्म अप्लाई से पहले बहुत ही ज़रूरी था। तो चलिए गाइज अब हम बताते हैं कि इसका फॉर्म कैसे अप्लाई करना है। तो फ्रेंड ये कुछ स्टेप दिए है जिसे आप फॉलो करके फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए first step, go to official website P S G dot C G dot G O V dot in. तो फ्रेंड सबसे पहले आपको इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है पब्लिक सर्विस कमीशन यानी Chhattisgarh Public Service Commission की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा, जो ये येलो कलर की शो कर रही है। और देखिए जैसे ही इस पे जाएंगे तो आपको, यदि आपको पहले बात तो आप यहाँ ऑलरेडी आपको एलिजिबिलिटी बता दी गई है, फिर भी आपको किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप check the eligibility from the official notification, इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जाके आप एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हैं। उसके बाद आप click on the apply online link given below, आप जिस डिपार्टमेंट के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं उसके लिए लिंक पर क्लिक कीजिए और जैसे ही लिंक पर क्लिक करेंगे आपको एप्लीकेशन फॉर्म शो हो जाएगा, एक नया इंटरफेस आएगा और उस इंटरफेस में आप अपने, अपना फॉर्म फिल कीजिए। और फॉर्म फिल करने के बाद जो भी आपसे रिक्वायर्ड की गई होगी डॉक्यूमेंट की, उस डॉक्यूमेंट को अपलोड कीजिए। और देखिए सिक्स नंबर एप्लीकेशन, जैसे ही फॉर्म आपका कंप्लीट हो जाएगा आपसे एप्लीकेशन फ़ी की डिमांड की जाएगी, तो उसमें आप pay the application fee online through debit card, credit card या नेट बैंकिंग, आप इन जो भी आपके पास सुविधा है उससे आप फॉर्म के लिए क्या करना है, पेमेंट अप्लाई करना है। जैसे ही आपकी पेमेंट हो जाती है तो आप फॉर्म को फाइनल सबमिट करिए और फाइनल सबमिट करने के बाद आप एक प्रिंट आउट ज़रूर निकाल लीजिए, उससे आपको सारे जो भी इंफॉर्मेशन होगी आप चेक कर सकेंगे। तो ये कुछ स्टेप था जिसे आप फॉलो करके फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, आज की जानकारी कैसी लगी आपको प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और आपको किसी भी प्रकार के इस वीडियो से रिलेटेड डाउट है, क्वारीज है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर आप पूछ लीजिए, आपके जो भी क्वेश्चन होगा उसका सलूशन ज़रूर मिलेगा। तो फ्रेंड आज की जानकारी यहीं तक, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। और फ्रेंड चैनल, चैनल में अभी फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए यदि आप इसी प्रकार लेटेस्ट Vacancy की जानकारी चाहते हैं। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thanks for watching. Jai hind, जय भारत।